Good morning India. कहते हैं ना कि वक्त से लड़कर जो नसीब बदल दे, वक्त से लड़कर जो नसीब बदल दे, इंसान वही जो अपनी किस्मत बदल दे, इंसान वही जो अपनी किस्मत बदल दे। घड़ी में बज चुके हैं सात और मैं आपका मेंटर कार्तिक गुप्ता आ गया हूं आपकी इंग्लिश को आसान बनाने। तो चलिए करते हैं हम इंग्लिश को आसान और ये वोकैब का सेशन है। यहां पर वोकैब को ट्रिक से हम सीखेंगे, निमोनिक मेथड से सीखेंगे, रूट वर्ड से सीखेंगे। जहां जहां से सीख पाएंगे वहां वहां से इंग्लिश को आसान बनाने की हर संभव कोशिश की जाएगी और वादा है आपके साथ का और आपके सिलेक्शन दिलाने का। तो चलिए बिना टाइम को जाया करते हुए हम स्टार्ट करते हैं अपने वोकैब सेशन को। और आज का जो वोकैब सेशन है वो स्टार्ट होगा। Welcome to SGI competition classes. और चलते हैं अगले फिर एक कोट की तरफ। कहते हैं कि बुरी बात यह है कि बुरी बात यह है कि समय कम है, बुरी बात यह है कि समय कम है, और अच्छी बात यह है अभी भी समय है, और बुरी अच्छी बात यह है अभी भी समय है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं सेशन को। आज के पहले वर्ड की तरफ चलते हैं। आज का पहला वर्ड आता है फ्यूटिलिटी। क्या आता है सर? इसका पहला वर्ड आता है सर फ्यूटिलिटी। तो चलिए जानते हैं सर फ्यूटिलिटी का मीनिंग क्या होता है। फ्यूटिलिटी का मीनिंग होता है सर यूजलेस होना। क्या होना सर? यूजलेस होना, या कह सकते हैं इसी का नाउन फॉर्म हो जाएगा यूजलेसनेस होना। क्या होना सर? यूजलेसनेस होना। तो इसको याद रखने का तरीका क्या है? अब आपने अपने घरों में देखा होगा कि आपने अपने घरों में देखा होगा क्या लगती है सर? टाइल्स। टाइल्स लगती है, और यदि यही टाइल्स यदि फूट जाएं तो वो फ्यूटिलिटी हो जाती है। तो याद रखना कैसे हम इसको याद रख सकते हैं, जो फूट गई है, जो फूट गई है वो क्या है सर? वो टाइल्स हैं। यदि टाइल्स यदि टूट जाती है तो वो यूजलेस हो जाती है। कैसी हो जाती है सर? वो यूजलेस हो जाती है। ओके, तो यूजलेस, यूजलेसनेस, इसी को हम कहते हैं बेकार हो जाना। क्या हो जाना सर? बेकार हो जाना। ओके, तो इसके सिनोनिम्स की बात करेंगे क्योंकि आपके एग्जाम में चाहे वो SSC का एग्जाम हो, चाहे वो सीजीएल हो, सीपीओ, सीएचएसएल हो, एमटीएस हो, हर जगह सिनोनिम्स एंटोनियम्स आपके पूछे जाते हैं, जिससे सिनोनिम्स को आजकल हम सिमिलर मीनिंग कह देते हैं और एंटोनियम्स को हम अपोजिट मीनिंग लिखकर कह देते हैं। तो आइए चलती चलिए समझते हैं हम अपने अगली कहानी को। तो यहां से पहला वर्ड आता है सर बिलीफाई। क्या होता है सर? बिलीफाई करना। बिलीफाई का मतलब क्या होता है सर? यूजलेस होना, क्योंकि जो जिसकी निंदा की जाएगी वो कैसा हो जाएगा सर? बिलीफाई हो जाएगा। बोलो यस सर। इसी को हम कह सकते हैं सर यूजलेस होना। क्या होना सर? यूजलेस होना। क्या होना सर? यूजलेस होना। ओके, जो चीज यूजलेस है तो आप खुद सोचिए क्या उसकी कोई वैल्यू है, जो कि क्या है सर, जो चीज यूजलेस है क्या आपको लगता है कि उसकी कोई वैल्यू होगी? तो जवाब है कि सर उसकी वैल्यू नहीं होगी। जिसका सिलेक्शन नहीं होता, जो जीवन में असफल होता है, उसका वो यूजलेस होता है और उसकी सोसाइटी में कोई वैल्यू नहीं होती। Got it? और अच्छा मुझे बताइए, जो व्यक्ति वैल्यूलेस है क्या वो फ्रूटफुल होगा? तो वो फ्रूट लेस होगा। क्या होगा सर? वो फ्रूट लेस होगा। इसी को हम कहते हैं वैन। आजकल आपने देखा होगा कि वैन गाड़ी एग्जैक्टली में कैसी हो चुकी है, बेकार हो चुकी है, उसकी जगह इको आ चुकी है और भी गाड़ियां अच्छी अच्छी आ चुकी हैं। तो वैन को अब कोई भी यूज नहीं करता क्योंकि वो कैसी हो चुकी है सर, वो वर्थलेस हो चुकी है। तो चलिए रिलेट करने की कोशिश करते हैं। घर में जो टाइल्स फूट जाती है उसी को कहते हैं फ्यूटिलिटी, क्योंकि वो हो जाती है यूजलेस, और जिस चीज की यूजलेस हो जाती है वो वैल्यूलेस हो जाती है, उसी को कहते हैं वैन, उसी को कहते हैं हम वर्थलेस। क्या कहते हैं सर? उसी को कहा जाता है वर्थलेस। तो आइए आगे की तरफ बात करते हैं, इसके एंटोनियम्स की तरफ चलते हैं। अच्छा मुझे बताना, जो यूजलेस है वो कैसा वर्ड है सर? निगेटिव वर्ड है। ओके, जो आपका यूजलेस वैल्यूलेस है निगेटिव वर्ड है। ओके, वर्थलेस निगेटिव वर्ड है। तो सबसे पहले टोन ऑफ द वर्ड को भी आप पहचानना सीखिए कि कौन से वर्ड की टोन कॉमिक है, ट्रेजिक है, या फिर हम कह सकते हैं निगेटिव है या पॉजिटिव है या न्यूट्रल है, ये आपको सीखना पड़ेगा और आपको ये जानना भी पड़ेगा। आइए बात करते हैं आगे, इसका एंटोनियम्स क्या हो जाएगा सर? इसका एंटोनियम्स हो जाएगा सर, जो चीज यूजलेस है वो प्रोडक्टिव हो जाएगी, प्रोडक्टिव हो जाएगी, और जो चीज प्रोडक्टिव है वो यूजफुल हो जाएगी, और सर जो यूजफुल है उसकी कीमत भी बढ़ जाएगी, तो वो क्या हो जाएगी? वर्दी हो जाएगी। और जो चीज यदि वर्दी है, यूजफुल है, प्रोडक्टिव है, मतलब वो इफेक्टिव हो जाएगी। क्या हो जाएगी? प्रभावशील हो जाएगी। ओके, इसी को कहते हैं बेनिफिशियल। बेनिफिशियल का मतलब होता है सर फायदेमंद हो जाना, और जो चीज बेनिफिशियल है वो प्रॉफिटेबल भी है और वही फ्रूटफुल है। ओके, तो समझिए एक वर्ड से आपने कितने सारे वर्ड्स को रिलेट कर लिए, जैसे कि प्रोडक्टिव होना तो मींस वर्दी है, और वर्दी है तो यूजफुल है, और यूजफुल है तो वो इफेक्टिव है, और जो चीज इफेक्टिव है वो बेनिफिशियल है, वो प्रॉफिटेबल है, वो फ्रूटफुल है। ओके, तो चलिए आज का पहला वर्ड हमारा तैयार होता है सर फ्यूटिलिटी। क्या हो जाता है सर? फ्यूटिलिटी। ओके, चलिए अब आगे बात करेंगे, आगे बात करेंगे। अगला वर्ड आता है डिस्पैरेज। क्या आता है सर? अगला वर्ड आता है डिस्पैरेज। डिस्पैरेज को हम कैसे याद रख सकते हैं? यदि आपने सुना होगा एक बहुत जाना पहचाना चेहरा है, इनका नाम है, इनको मतलब हम अपने समझाने के लिए इनका एग्जाम्पल ले रहे हैं, इनको क्रिटिसाइज करना हमारा कोई इंटेंशन नहीं है। दैट इज डिस्पैरिस का मतलब क्या होता है कि जब इन्होंने कांग्रेस छोड़कर ये बीजेपी में चले आए तो इनको बहुत अपने ही देश को छोड़कर, ओके, अब कांग्रेस से छोड़कर कहां चले आए, बीजेपी में चले आए, तो इनको बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया। ओके, और ऊपर से क्या होता है, इनकी एक देश, इनका देश क्या क्या होता है सर, एक विधानसभा होती है गुना, और गुना में एग्जैक्टली में इनकी डिफीट हो जाती है, तो गुना के लोग इनकी बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज करते हैं। 2019 के आसपास की बात है, तो इनका एग्जाम्पल उस टाइम से ही मैंने सेट कर रखा है। तो डिस्पैरिस का मतलब क्या होता है, जिसे अपने ही देश में पराजय मिली हो, जिसे अपने ही देश में पराजय मिली हो, अपने ही देश में पराजय मिली हो, उसी को हम क्या कह देते हैं सरकार, उसी को हम कह देते हैं डिस्पैरिज कह देते हैं। ओके, इसी को हम कहते हैं, इसी को कहा जाता है represent as being of little worth, कि मतलब ऐसे रिप्रेजेंट करना जैसे उसकी कीमत जो है वो बहुत कम है। ओके, इसी का हम क्या क्या कह सकते हैं सर, सिमिलर वर्ड क्या हो जाएगा सर, क्रिटिसाइज करना। क्या करना सर, क्रिटिसाइज करना। ओके, क्रिटिसाइज का मतलब डिसडेन कर देना किसी को। क्या कर देना सर, डिसडेन कर देना। और इसी को कहते हैं सर कंडेम करना। क्या करना सर, कंडेम करना। ओके, तो सर क्रिटिसाइज करना, डिसडेन करना, कंडेम करना, ये सारे के सारे निगेटिव टोन के वर्ड है। कैसे टोन के वर्ड है, निगेटिव। तो इसका एंटोनियम्स कैसा हो जाएगा सरकार, इसका एंटोनियम हो जाएगा पॉजिटिव। कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। जिस तरह आप देख रहे हैं ना, ये बहुत मतलब कहते हैं ना कि ये बहुत वर्थ इट है। ओके, क्योंकि सुबह सात बजे उठकर और एक कप चाय के प्याले के साथ जो आप चीजों को सीख रहे हैं ना, ये बहुत आगे जाएंगी और ये बहुत इतनी आगे जाएंगी कि आपकी तरक्की निश्चित है, आपको हंड्रेड परसेंट सक्सेस मिलेगी। तो चलिए आगे बात कर लेते हैं, आगे बात करते हैं। तो क्रिटिसाइज मींस इसी को कहते हैं सर प्रेज करना, मींस किसी की तारीफ करना। क्या करना सर, किसी की तारीफ करना। ओके, और इसका मतलब होता है सर किसी की निंदा करना। क्या करना सर, किसी की निंदा करना। क्या करना सर, किसी की, किसी को निंदा करना और किसी को अपमानित करना, दैट इज कॉल्ड हम क्या कहते हैं, इसी को कहा जाता है डिस्पैरेज। क्या कहा जाता है सर, डिस्पैरेज कहा जाता है। ओके, इसी को हम कहते हैं ओवर, इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, ओवर रेट करना, मींस तारीफ करना या फिर कॉम्प्लीमेंट्री देना। गॉट इट। वर्ड था एक, याद कितनी हुए, एक दो तीन चार पांच छह सात, मींस आप एक वर्ड से सेवन मीनिंग याद रख सकते हैं। चलिए आइए हम इसको रिवाइज कर लेते हैं। एक व्यक्ति थे जिन्हें अपने ही देश में पराजय मिली, तो लोग उसे क्या करेंगे, क्रिटिसाइज करेंगे, तो it means disparage. Okay, disparage का ही मतलब होता है क्रिटिसाइज करना। क्रिटिसाइज मींस क्या हो गया सर, कंडेम करना, डिसडेन करना। ओके, फाइनली इसका एंटोनियम क्या हो जाएगा सर, किसी को प्रेज करना या ओवर रेट करना या फिर कॉम्प्लीमेंट्री देना। क्या देना सर, कॉम्प्लीमेंट्री देना। ओके, याद रखना। अगला वर्ड आता है सर स्टिंक। स्टिंक याद रखना, इंक। अभी कभी आपने स्टूडेंट ने कभी देखा होगा सर, जो इंक की स्मेल होती है, इंक में क्या आती है सर, बहुत ज्यादा अल्कोहलिक वाली स्मेल आती है, यस नो। इसका मतलब लोग, लड़कियां तो ऐसे कहती है छी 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 स्मेल आ रही है बहुत गंदी। ओके, तो इसका मतलब स्टिंक का मतलब होता है स्टूडेंट को इंक की क्या आती है सर, स्मेल आती है। तो स्टिंक का मतलब ही होता है सर क्या हो जाना, क्या हो जाना, एक बार कमेंट करके मुझे फटाक से बताना क्या हो जाना। तो इसका मतलब हो जाता है सर बदबू। क्या कहते हैं सर, बदबू। ओके, इसको हम क्या कह सकते हैं सर, इसी को कहते हैं मेलोडरस। क्या कह सकते हैं, मेलोडरस। और यदि यही हो जाता है मेलोडियस, तो वो जस्ट अपोजिट हो जाता सरकार, वो स्वीटनेस चला जाता बॉयज के लिए। ओके, तो मेलो का मतलब ही होता है नेगेटिव। यदि कहीं पर भी एम एल वर्ड मिल जाए तो एम एल वर्ड का मतलब होता है नेगेटिव, हम मीनिंग की बात कर रहे हैं। ओके, इसी को हम याद रखेंगे सर स्टेंच। क्या होते हैं सर? स्टेंच और स्मेल। ओके, और जब आपको पता है कि जब दूध फट जाता है तो उसमें से कैसी स्मेल, स्मेल ही आती है, फ्रेग्रेंस तो नहीं आती। जब दूध फट जाता है तो फैटोर को हम याद रखेंगे सर फटना। ओके, जब दूध फट जाता है तो वो कैसा स्मेल करने लगता है, कैसा करने लगता है सर? स्मेल करने लगता है। ओके, तो पहला वर्ड आया सर स्टिंक, और स्टिंक का मतलब होता है सर क्या सरकार? स्टिंक का मतलब होता है सरकार की क्या होना सर, इंक की स्टूडेंट्स को स्मेल आती है। ओके, तो स्मेल आती है तो अब आपको पता है इसका क्या हो जाएगा सर, फैटोर। क्या हो जाएगा सर? फैटोर, क्योंकि दूध फटने के बाद भी स्मेल करने लगता है। और फिर हम आगे बात करेंगे, इसी का अगला वर्ड आता है सर मेल, मेलोडियस। क्या आता है सर? मेलोड्रस जो वर्ड आता है आपको, इसका मतलब मेल का मतलब ही होता है नेगेटिव होना। ओके, इसी पर हम बात करेंगे स्टेंच। क्या बात करेंगे? स्टेंच। ओके, याद रखना है जस्ट इसका अपोजिट क्या हो जाएगा सर? स्टेंच एक नेगेटिव वर्ड है, स्मेल भी एक नेगेटिव वर्ड है, फैटोर भी एक नेगेटिव वर्ड है, मेलोड्रस भी एक नेगेटिव वर्ड है। ओके, तो सर इसका अपोज, इसका अपोजिट क्या हो जाएगा सर? पॉजिटिव वर्ड हो जाएगा। Fragrance is a positive word, fragrance is a positive word. Okay, perfume मतलब खुशबू इज अ पॉजिटिव वर्ड। एक बहुत अच्छा वर्ड आता है जिसका नाम होता है सर एरोमेटिक। क्या कहते हैं सर? एरोमेटिक कहते हैं, या फिर इसको हम कहते हैं अरोमा। अरोमा मतलब जो खाने की सुगंध आती है ना, जब कढ़ी बन रही होती है घर में, जो सुबह सुबह पोहे की खुशबू जो आ रही होती है किचन से, मम्मा बना रही होती है आपके लिए, दैट इज अ अरोमा। क्या कहते हैं सर? अरोमा कहते हैं। ओके फाइन, याद रखना। तो दैट इज अ पॉजिटिव वर्ड है, fragrance, perfume, aromatic. Okay fine. अगला वर्ड हमारे पास क्या आता है सर? अगला वर्ड हमारे पास आता है सर स्टिंक। क्या आता है सर? स्टिंक। स्टिंक का मतलब स्टेंच, स्मेल, फैटोर और मेलोड्रस। गॉट इट? यस और चलिए अगले वर्ड की तरफ रुख कर लेते हैं। अगला वर्ड आपके तरफ फिर आता है, एक वर्ड आता है पैरी। अब आपने देखा होगा पैरी का मतलब क्या होता है। पैरी का मतलब क्या होता है सर? पैरी को हम इतने तरीके से याद करेंगे ना, जो सुबह सुबह जो स्माइल आने वाली है ना आपके फेस पर, पापा की परी। पैरी को हम कैसे याद रख सकते हैं सर? परी। ओके, पापा की परी की सारी गलतियों को क्या किया जाता है? माफ छोड़ो, मतलब अवॉइड किया जाता है। पापा की परी की सारी गलतियों को क्या किया जाता है? अवॉइड किया जाता है। तो इसका मतलब क्या होता है? अवॉइड करना। जब पापा की परी स्कर्ट पहन के घूमती है तब भी क्या किया जाता है सर? उसे अवॉइड किया जाता है। ओके, और मम्मी के लाडले को क्या दिया जाता है सर? डोज दिया जाता है। क्या दिया जाता है? डोज। तो याद रखना, पापा की परी की सारी गलतियों को स्कर्ट पहनने पर भी अवॉइड किया जाता है। तो peri skirt avoid, peri skirt avoid, इसका मतलब क्या होता है सर? बचना या फिर टालना। ओके, और मम्मी के लाडले को क्या दिया जाता है? डोज। तो डोज का भी मतलब होता है बचना। ओके, अब पहले में जब पहले के टाइम पर लोग इन्वेड करते थे, इवेड जो जब इन्वेजन हुआ करते थे, जब इन्वेड हुआ करते थे, याद रखना इन्वेड हुआ करते थे, इन्वेड का मतलब होता है लड़ना, लड़ाई, ओके, इन्वेड इसी को कहते हैं इन्वेजन, ओके, इसी से बना लेंगे इसका नाउन फॉर्म इन्वेजन। इन्वेड हुआ करते थे तो इसको इवेड किया करते थे। इन्वेड को हमेशा क्या किया जाता था, इवेड, क्योंकि जितने भी राजा महाराजा हुआ करते थे वो लड़ाइयों को टालने की कोशिश किया करते थे कि जंग ना हो ज्यादा बेहतर है, जंग ना हो तो वो ज्यादा बेहतर है, ओके, याद रखना। तो पैरी का मतलब क्या हो गया सर, स्कर्ट होना, अवॉइड होना, ओके। सिनोनियम हो जाएगा सर अवॉइड और डोज और इवेड, ओके। एंटोनियम्स क्या हो जाएगा सर इसका, अब जब तुम किसी से बच रहे हो तो एनकाउंटर, कन्फ्रंट करना। फ्रंट का मतलब होता है सर सामना, फ्रंट का मतलब क्या होता है सर, सामना, और कौन का मतलब होता है टुगेदर। जब एक दूसरे ने एक दूसरे ने एक दूसरे का सामना कर लिया तो उन्होंने कन्फ्रंट कर लिया, क्या कर लिया सर, कन्फ्रंट कर लिया, ओके। इसी को हम कहते हैं सरकार एनकाउंटर। क्या कहते हैं सर, इसी को हम कहते हैं एनकाउंटर। क्या कहते हैं सरकार इसको, एनकाउंटर। अब आप कहोगे सर एनकाउंटर तो के लिए तो यूपी पुलिस फेमस है। नो, एनकाउंटर का मतलब गोली मारना, अभी रिसेंटली उसका मीनिंग हुआ है। एनकाउंटर का मतलब होता है जब दो चीजें आपस में, जैसे पापा और तुम आमने सामने आ जाते हो, जैसे कि तुम कोई लड़का बाहर घूम रहा है किसी के साथ सुबह सुबह वॉक पर, और उसके पापा सामने से चले आ रहे होते हैं, तो वो दोनों का क्या हो जाता है सर, एनकाउंटर हो जाता है। तो एनकाउंटर का मतलब गोली मारना नहीं होता, एनकाउंटर का तो गोली मारने का मतलब तो हम कहने लगे, जब दो लोग आमने सामने हो जाते हैं और आपस को टकरा जाते हैं या मारपीट कर देते हैं, that is a encounter, okay. इसी को कहते हैं सर टैकल करना। क्या करना सर, टैकल करना। और इसी का एक वर्ड आता है सर, सर फेस करना। क्या करना सर, फेस करना, ओके। तो फेस करना, कन्फ्रंट करना, एनकाउंटर करना, टैकल करना, ओके, याद रखना। तो पापा की परी की सारी गलतियां माफ की जाती हैं, अवॉइड की जाती हैं, मम्मी के लाडले को डोज दिया जाता है और इवेड किया जाता है, बचाया जाता है, ओके। और इसका अपोजिट हो जाएगा सर कन्फ्रंट करना, एनकाउंटर कर देना, या फिर सर टैकल करना। क्या करना सरकार, टैकल करना, ओके फाइन। चलिए अगले वर्ड की तरफ रुख करते हैं। अगला वर्ड हमारे पास आता है सर डिन। अगला वर्ड क्या आता है सर, डिन। इसका मीनिंग होता है, इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो है डिन, लेकिन इसको हम पढ़ेंगे सर दिन। क्या पढ़ेंगे सर, दिन। अब सरकार आप हमें एक बात बताइए, सरकार आप हमें एक बात बताइए कि दिन में शोर शराबा होता है या नहीं? तो बोलेंगे सर बिल्कुल शोर शराबा होता है। और यदि दिन में शोर शराबा होता है इसका मतलब सर वो लाउड है। क्या है सर, वो लाउड है। और आपको पता है जब शेर रॉरिंग करेगा, दहाड़ेगा, अप्रोर, क्या कह देते हैं सर, अप्रोर करना, ओके। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा सर, लाउड हो जाना, अप्रोर हो जाना, ये इसी को कहते हैं रैकेट, इसी को कहते हैं टमल्ट। क्या कहते हैं सर, टमल्ट।
और टमल्ट आपका एक बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये आपके 2020, 21 और 20, 22 दोनों SSC एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है टमल्ट। ओके, तो टमल्ट का मतलब ही होता है टम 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 टम, याद रखना। तो टम से हम याद रखेंगे। जो आजकल टमटम होती हैं वो कैसी होती हैं सर? खटारा सी होती है, उनकी आवाज आती है या सुनो, तो टमल्ट को आप याद रखिएगा, टमल्ट को आप याद रख सकते हैं, बिल्कुल याद रख सकते हैं। ओके, और इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? साइलेंस हो जाएगा। ओके फाइन, तो चलिए पांच हमने पढ़े हैं, इसकी प्रैक्टिस करते हैं, फिर हम आगे बात, बात करेंगे। तो प्रैक्टिस हम स्टार्ट करेंगे, प्रैक्टिस हम स्टार्ट करें उससे बेहतर है हम आपको टाइमर दे देते हैं। हर एक क्वेश्चन के लिए आपके पास थर्टी सेकेंड का टाइम होगा। Thirty second now, time start. Okay, so एक बार आंसर मुझे बताना, select the synonym of futile. Futility का ही मीनिंग होता है, फ्यूटाइल का ही फ्यूटाइल। ओके, आंसर बताना, फ्यूटिलिटी नाउन है, फ्यूटाइल जो है, ठीक है, मुझे आंसर बताना क्या हो जाएगा, फ्यूटाइल आपका एडजेक्टिव हो जाएगा। ओके, एक बार फटाक से आंसर बताना। तो आपको पता है फ्यूटाइल का मतलब क्या होता है सर? यूजलेस होना। ओके, इसका सिनोनिम पूछा है तो आपको पता है फ्यूटाइल कैसा वर्ड है सर? नेगेटिव वर्ड है। फ्यूटाइल कैसा वर्ड है सर? नेगेटिव वर्ड है। बोलो यस सर। तो इसका मतलब यूजफुल पॉजिटिव वर्ड है, इसका सिनोनिम नहीं हो सकता। फ्रूटफुल भी पॉजिटिव वर्ड है। अब दो नेगेटिव वर्ड है हमारे पास, तो इसका मतलब ए तो नहीं हो सकता, ए भी नहीं हो सकता। आंसर क्या हो जाएगा सर? पॉइंटलेस। जो चीज पॉइंट पर नहीं है इसका मतलब वो यूजलेस है। वो क्या है सर? वो यूजलेस है। गॉट इट? इतनी चीजों को आप समझने की कोशिश जरूर करिएगा। ओके, हम बात करेंगे सिर्फ पॉइंट पर, जो प्रीवियस ईयर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं, आप गूगल भी कर लें तो आपको प्रीवियस ईयर के एक पेपर क्वेश्चन मिलेंगे। मींस जो भी आपको कंटेंट सर्व किया जा रहा है, जो भी कंटेंट आपको दिया जा रहा है, वो बहुत रिलेवेंट है SSC एग्जाम से। ओके, याद रखिएगा इस बात को। आगे हम बात करते हैं, आगे हम बात करेंगे, समझने की कोशिश करते हैं। कहते हैं the most appropriate synonym of the given word condemn. Okay, तो याद रखना कंडेम से हमें क्या क्या याद आ रहा है सर? डिस्पैरेज। क्या याद आ रहा है सर? डिस्पैरेज। बोलो याद आ रहा है सर, डिस्पैरेज याद आ रहा है सर। डिसडेन याद आ रहा है हमें, तो क्या आ रहा है सर? डिसडेन हमें याद आ रहा है। बोलो यस सर, डिसडेन हमें याद आ रहा है। और हमको क्या याद आ रहा है सर? क्रिटिसाइज करना। क्या करना सर? किसी को क्रिटिसाइज करना। क्या करना सर? किसी को क्रिटिसाइज करना। डेट इज कॉल्ड क्या हो जाएगा ये हम पढ़कर आए अभी। इसका मतलब सर ये नेगेटिव वर्ड है, इनका एंटोनियम पूछा है तो कॉम्प्लीमेंट नेगेटिव पॉजिटिव है, कमांड करना पॉजिटिव है। डिनाउंस का मतलब होता है अनाउंस और डिनाउंस, तो denounce is a negative word. Okay, announce is a positive word. और अप्रूव का मतलब क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। तो ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, क्योंकि नेगेटिव के बराबर नेगेटिव ही होगा, नेगेटिव के बराबर नेगेटिव ही होगा। अगली बात पर आते हैं।
ओके, अगला बात मुझे बताना, एक इन्होंने अपोजिट पूछ लिया, क्या पूछा है सर? अपोजिट। थर्टी सेकंड का टाइम आपके पास है, फटाक से आंसर करके बताना क्या करेक्ट आंसर हो सकता है। तो एक बार मुझे आंसर बताने की कोशिश करिए फटाक, गोली की रफ्तार में आंसर आना चाहिए, गोली की रफ्तार में आंसर आना चाहिए। SSC एमटीएस 14 अक्टूबर 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। ओके, मींस आपके पास डेट डली होगी, कोई क्वेश्चन ऐसा होगा कि डेट नहीं है तो परेशान मत होइएगा। फ्रेगनेंस जो है, फ्रेगनेंस है, एरोमा है, एरोमा, एरोमेटिक कह सकते हैं, एरोमा है। ओके, एरोमा है, फ्रेगनेंस है, एरोमा है, फ्रेगनेंस है। ओके, परफ्यूम है, क्या है सर? परफ्यूम है, क्या है सर? परफ्यूम है। Okay, this is a positive word, ये कैसे वर्ड है सरकार? ये पॉजिटिव वर्ड है। ओके, स्ट्रेंथ भी क्या है सर? पॉजिटिव है। ओके, स्टील और डर्ट ये सर नेगेटिव है, ठीक है। और इसका इन्होंने अपोजिट पूछा, स्टील का मतलब होता है चुराना, तो इसका अपोजिट तो ऑनेस्ट होना होगा। ओके, इसका मतलब सर डर्ट का मतलब होता है गंदगी, इसका मतलब होता है सर क्लीननेस होना, क्लीन होना। ओके, तो इसका अपोजिट हो गया, तो ये तो हो ही नहीं सकते। इसका मतलब स्ट्रेंथ नहीं हो सकता, स्ट्रेंथ का अपोजिट वीक होगा। स्टेंच का मतलब होता है सर स्टिंक से हमने याद किया था, किससे याद रखिए सर? स्टिंक से हमने याद रखिया था, स्टेंच। ओके, याद रखना, स्टिंक से हमने याद रखिया था सर स्टेंच। ओके, स्टेंच का मतलब होता है सर स्मेल होना, क्या होना सरकार? स्मेल होना। Got it. सो चलिए आंसर आपका क्या हो जाएगा? B is the correct answer. Okay fine, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ रुख करते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ रुख करेंगे, थर्टी सेकंड फिर टाइम आपको दिया जाता है और ये रहा थर्टी सेकंड का टाइमर आपके पास, आंसर बत करके बताइए क्या होगा। ठीक है, अब आपको याद आ रहा होगा कि मम्मी के पापा की परी की सारी गलतियां को अवॉइड किया जाता है, स्कर्ट किया जाता है, मम्मी के लाडले को डोज दिया जाता है और एवेड किया जाता है, तो मतलब बचाया जाता है। और इसका अपोजिट क्या होता है? कन्फ्रंट करना, किसी को फेस करना, कन्फ्रंट करना, किसी को फेस करना, एनकाउंटर करना या फिर किसी के साथ टैकल करना। ओके, चलिए आंसर मुझे बताइए फटाक से क्या आंसर होगा, जल्दी से आंसर बताने की कोशिश करिएगा, फटाक से आंसर बताने की कोशिश करिएगा। Okay, so now time up होता है और आपके पास पता है कौन फ्रंट करेगा, किसमें इतनी हिम्मत है कि मुझे फ्रंट करेगा, तो कन्फ्रंट। ओके, कॉन्फ्रंट मतलब आमना सामना होना, तो इसका इन्होंने सिनोनियम पूछा है। अवॉइड का मतलब होता है सर बचना, क्या होता है सर? अवॉइड का मतलब होता है बचना। ओके, डोज का भी मतलब होता है सर बचना। ओके, और यील्ड का मतलब होता है सर उपजा, उपज जाना, किसी चीज को उपज होना। ओके, और कन्फ्रंट का मतलब होता है सर आमना सामना होना, क्या होना सर? आमना सामना होना, मतलब एक दूसरे से टकरा जाना। ओके फाइन, तो तो अगला आपके पास ऑप्शन बचता है सिर्फ एक, जिसका नाम है एकोस्ट। एकोस्ट का मतलब होता है सर आमना सामना हो जाना। ओके, तो आज की क्लास में आप टोटल आप काउंट कर लीजिएगा, आपने विद इन अ ट्वेंटी मिनट्स आपने थर्टी फाइव वर्ड्स को सीखा। यदि थर्टी फाइव वर्ड्स को यदि आप रिलेट कर कर पढ़ पाए जैसे मैंने आपको पढ़ाया है, तो आप कभी नहीं भूलेंगे और हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आपका सिलेक्शन होगा। ओके, सो चलिए मिलते हैं फिर आपसे कल इसी टाइम पर सात बजे एक कप चाय के साथ। सो चलिए, जब तक के लिए आप अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। और जाते जाते एक बात कहते हुए चले जाते हैं कि रंगों में रंग हजारों किन बेरंगों में रंगों में, रंगों में रंग हजारों किन बेरंगों में रंगों में, बेशुमार बेहिसाब उम्मीदें, बेशुमार बेहिसाब उम्मीदें, फिर किन बेरंगों में रंगों में, फिर किन बेरंगों में रंगों में। Thank you so much for watching this session और मिलते हैं फिर कल सुबह सात बजे इसी एनर्जी के साथ और इसी हल्ला बोल के साथ। चलिए बाबा, टेक केयर।